हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे। तो आज हम भगवान के एक शुद्ध भक्त हुए जो क्षुद्र परिवार में जिन्होंने जन्म लिया है, ऐसे शुद्ध भक्त जिनका नाम है स्वामी रैदास जी। और रैदास जी भगवान के बहुत ही शुद्ध भक्त हुए हैं। वे काशी में रहकर प्रभु का भजन कर रहे थे और प्रतिदिन उनका एक ही कार्य था कि उनके पास जो पिता के द्वारा दिए गए जो थापी जिसे कहते हैं, जो सो चमड़ा काटने का जो सामान होता है ना, वो लेकर प्रतिदिन चप्पल बनाना और चप्पल बनाकर बेचने का उनका कार्य था। लेकिन उसमें से जो भी धन कमाते थे उसमें से तीन गुना अर्थात पचहत्तर परसेंट है ना साधु सेवा में यूज़ करते थे और पच्चीस परसेंट अपने घर परिवार के निभाने में यूज़ करते थे। चौबीसों घंटा भगवान का स्मरण करना, भक्ति करना, नाम कीर्तन करना और कीर्तन करते करते वे अपना पूरा जीवन निर्वाह करते थे। जब भाइयों का बंटवारा हुआ तो भाइयों का जब बंटवारा हुआ तो उन्होंने कहा कि मेरे भाग में क्या है, मुझे क्या मिलेगा। तब स्वयं पिता ने कहा कि तुमको ये नीम का पेड़ मिला है भाग में, बस और कुछ नहीं, जमीन जायदाद सब दूसरे बेटों को दे दी। लेकिन स्वामी रैदास जी ने कुछ भी नहीं कहा और पेड़ के नीचे रहकर भजन करने लगे। फिर उनका विवाह हुआ और वे आके काशी में जाकर रहने लगे। वहाँ पर प्रतिदिन गंगा स्नान करना और साधुओं की सेवा करना। एक समय की घटना है कि सुबह में ब्रह्म मुहूर्त में गंगा स्नान करने जैसे गए तो रास्ते में उनको एक पत्थर मिला जिसे शिला कहते हैं, और हकीकत में वो पत्थर नहीं था, वे शालिग्राम शिला थी। उन्होंने और ये शास्त्र में बताया गया कि पूर्व जन्म में भी वे ठाकुर जी का भजन कर रहे थे, उनकी सेवा कर रहे थे। तो यहाँ पर इस जन्म में भी उन, उनको शालिग्राम भगवान ने दर्शन दिए, घर पे लाए और पंचामृत में स्नान कर कर ठाकुर जी की बहुत दिल से सेवा करने लगे और भगवान उनकी सेवा से बहुत ही प्रसन्न हुए। एक समय की घटना है कि घर में अन्न नहीं था, तब उनकी पत्नी ने कहा आप जाइए बाजार में। तब कहा मेरे पास तो कुछ है ही नहीं धन। अरे ये चप्पल पड़े हैं, आप चप्पल एक जोड़ी बनाए हैं, वो चप्पल जाके बेचकर उसमें से जो भी अनाज आए और जो सब्जी आए वो आप लेकर आइए, क्योंकि भगवान को भोग लगाना है।
तब जैसे ही वो रोड की तरफ सोसाइटी मार्केट की ओर गए तो रास्ते में उनको एक दरिद्र ब्राह्मण मिला, जिसके पूरे पैर सब फटे हुए थे, पैरों में छाले पड़े हुए थे। तब ब्राह्मण को देखकर रैदास जी ने कहा, अरे संत महात्मा, संत भगवान, आप इस प्रकार से दरिद्र अवस्था में है और आपके पैरों में इतने छाले पड़े हैं तो आप क्यों चप्पल नहीं पहनते हैं? तब उस दरिद्र ब्राह्मण ने कहा कि मैं तो एक दरिद्र गरीब ब्राह्मण हूँ और मेरे पास कोई धन है नहीं। तब कहा कि ये लो, मेरे चप्पल ले लो। देखिए कितने उनके शुद्ध भाव और ऊंचे विचार है। तब उस ब्राह्मण ने कहा कि मेरे आपने मुझे चप्पल तो दिए, लेकिन मेरे पास देने के लिए लक्ष्मी नहीं है। तब कहा कि नहीं, मुझे नहीं चाहिए आपकी लक्ष्मी, आप ले लीजिए और आप चप्पल पहनिए। अगर आप चप्पल पहनोगे तो मुझे सुख मिलेगा, आनंद मिलेगा। तब ब्राह्मण ने कहा कि आपने मुझे दिया है, लेकिन मैं भी आपको कुछ देना चाहता हूँ। तब कहा कि क्या आपको संसार का कोई सुख नहीं? मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे केवल मेरा मति, मेरा मन भगवान में लगे और हरि नाम में लगे बस, और मुझे जीवन में कुछ नहीं चाहिए। तब रैदास जी अपने घर पे चले गए और वहाँ पर फिर दो चार दिनों के बाद फिर वही भगवान आए, ब्राह्मण का रूप बनाकर ही आए और वहाँ पर कीर्तन कर रहे थे। तब रैदास जी ने कहा कि अरे महाराज, अरे स्वामी, आप कहाँ जा रहे हो? आइए हमारी कुटिया में और यहाँ पर प्रसाद लेकर जाइए। बोलिए क्या आप प्रसाद में लोगे? भोज, पूड़ी सब्जी लोगे, हलवा लोगे, मिठाई लोगे? अरे राम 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 राम, अरे ये सब खाऊंगा तो मेरा शरीर खराब हो जाएगा। वो ब्राह्मण ने कहा, मुझे तो वैद्य ने कहा कि ऐसी चीज अगर आप खाओगे तो आप जल्दी मर जाओगे, इसलिए मैं तो केवल सादा भोजन करूंगा। देखिए इससे ये साबित होता है कि ब्राह्मण जो भी होता है या भक्त होता है, जिस बोलते हैं ना, जितनी चद्दर है उतने पैर पसारने चाहिए। तो ब्राह्मण ने वो, वो तो साक्षात भगवान थे और उसके पहले भी जो आए थे वो भी भगवान का रूप लेकर आए, ब्राह्मण का रूप लेकर आए थे भगवान। तो यहाँ पर भी, यहाँ पर भी ब्राह्मण देवता भगवान जो है ब्राह्मण का रूप बनाकर आए, लेकिन उन्होंने देखा कि इनके पास तो कुछ भी नहीं है, घर में केवल छाछ थी, कुछ आटा था। तब कहा कि मैं, मुझे तो वैद्य ने कहा है कि ये सब चीज़ मैं नहीं खाऊंगा, लेकिन हाँ मैं कढ़ी और पकौड़ी खाऊंगा, कुछ ऐसी कुछ चीज़ बना कर दे दो, और आपकी पत्नी को ये सब आता है। तो उन्होंने, ब्राह्मण देवता ने जैसे कहा तो रैदास जी ने अपनी पत्नी को कहा कि हमारे यहाँ संत भगवान आए हैं, तो आप उनकी सेवा के लिए दिल जान से अच्छा से अच्छा भोजन बनाओ, ठाकुर जी को भोग लगाओ और उनको तृप्त करो।
इस प्रकार से संत महात्मा ने उनके यहाँ पर भोजन खाया और एक एक निवाले से आनंद और वो कहते हैं ना कि आशीर्वाद देने लगे। कहो आपको क्या चाहिए, आप जो बोलोगे मैं दूंगा, क्योंकि मेरे पास ऐसी शक्ति है। तब रैदास जी ने कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए, अगर आप देना चाहते हो तो मेरी मति भगवान में हमेशा लगती रहे, बस हमेशा के लिए लगी रहे मेरी मति, बस इतना कहा। तब उस ब्राह्मण देवता ने अपने झोले में से एक पत्थर निकाला, कहा कि ये पत्थर जिसे कहते हैं पारस मणि, और जिससे आप लगाओगे वो सोने का बन जाएगा। रैदास जी ने कहा मुझे मुझे ये चीज़ की ज़रूरत नहीं है। तब ब्राह्मण देवता ने कहा कि आपको मुझ पर विश्वास नहीं है। तब वो जो चमड़ा काटने की नापी होती है, वो क्या बोलते हैं उसको, वो वो छोटे से इतनी लकड़ी का हाथा होता है, जो उसको ब्राह्मण देवता ने वो पत्थर जो है ना उससे लगा टच किया तो सोने का हो गया। तब रैदास जी ने कहा बड़ी मुश्किल से मुझे आ, कहते हैं ना जब हम अलग हुए थे तो मेरे पिता ने वो त्रिकोण आकार का आता है ना चप्पल बनाने का, वो दिया था और ये धापी थापी दिया था, मतलब उससे चमड़ा काटने का, ये दो चीज़ मुझे दिया था और यही मेरा गुजारा है। और इसको इसने आप आपने तो इसको सोने का बना दिया और मुझे तो इससे अभी ये सोने का भी कटेगा भी नहीं, तो आपने तो ऑलरेडी मुझे पहले से ही दुखी और कर दिया, पहले तो मुझे और कष्ट था और कर, कर दिया। अभी ये लोखंड की जब तक नहीं आएगी तब तक वो कटने वाला, क्योंकि उसको धार निकालना पड़ता है, सोने का तो होगा नहीं धार, तो ये मेरे कोई काम की चीज़ नहीं है। अभी मुझे बहुत मेहनत करना पड़ेगा और मेहनत करने के बाद मैं वो लाऊंगा तब मेरा गुजारा होगा। अरे आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, आपको संतों को खिलाना है ना, भोजन करना है, भंडारा करना है, अच्छे कार्य करना है, तो लीजिए इस पत्थर को और जहाँ कहीं चिपकाओगे सब सोना हो जाएगा। तब रैदास जी ने कहा मुझे ये चीज़ नहीं दी, लेकिन आपने मुझे दिया है तो मैं उसे लूँगा, स्वीकार करूँगा। ब्राह्मण देवता जो भगवान जो ब्राह्मण का रूप बनाकर आए वो तो चले गए, लेकिन रैदास जी ने वो झोपड़ी में जो ऊपर होता है ना, हाँ, उसके अंदर डाल दिया, हमको इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए जो भगवान का शुद्ध भक्त होता है, अनन्या चिंतन जो माम, जो भगवान का अनन्य भक्त होता है उसे संसार की कोई चीज़ में रस नहीं होता है। और जब ऐसी चीज़ आएगी ना हमारे जीवन में, निश्चित भगवान हमको मिलेंगे, भगवान की कृपा मिलेगी। इसलिए रैदास जी ने उस पारसमणि को उधर डाल दिया। और फिर ब्राह्मण देवता चार पाँच दिन के बाद आए, फिर भी उनको, उन्होंने कहा अरे मैंने आपको दिया था, कहाँ है? तो बोला ऊपर मालिया पे डाल दिया है, जहाँ पर मतलब झोपड़ा था ना ऊपर डाल दिया, उनको दे दिया। अरे तो मुझे ये चीज़ नहीं चाहिए। तो भगवान उस समय कहते हैं मेरे भक्त इतने शुद्ध होते हैं, दिय मानम न गृह्णन्ति, देते देने हुए पर भी नहीं स्वीकार नहीं करते हैं। इस प्रकार से रैदास जी का जीवन था और रैदास जी प्रभु का भजन कर रहे थे और शालिग्राम भगवान की सेवा कर रहे थे। लेकिन उसी समय पूरे काशी में ये बात फैल गई कि ये रैदास शूद्र परिवार में जन्मा है और ब्राह्मण के नियमों का पालन करता है। तब सब ब्राह्मण लोग आए और उन, उन्होंने विरोध किया और वहाँ के राजा को, नवाब को जाकर कहा, राजा को कहा कि देखिए ये शूद्र परिवार में है लेकिन मोची, चमार जो होते हैं ना, उस परिवार में जन्म लिए थे। तो राजा ने कहा कि ठीक है, अगर आप शिव जी के मंदिर में आइए और वहाँ पर शालिग्राम जो भगवान है जिसकी गोद में पड़ेगा कीर्तन करने से, जिसकी गोद में पड़ेगा वही हकीकत भजन करने के लायक है और दूसरा कोई नहीं है। तो सब लोग बोले ठीक है, पक्का सौ टका। जितने भी ब्राह्मण आए सब लोग कीर्तन करने लगे, भगवान का स्मरण करने लगे, वेद पाठ पढ़ने लगे, लेकिन पूरी रात पढ़ा लेकिन कोई भगवान उनके गोद में, किसी के गोद में नहीं पड़े। और इस प्रकार से जब रैदास जी ठाकुर जी का भजन करने लगे, दर्शन दो घन श्याम अखियां हरि दर्शन की प्यासी। दर्शन दो घनश्याम, हे प्रभु आप मुझे दर्शन दो, और जब आप मुझ पर अगर कृपा नहीं करोगे तो किसके ऊपर करोगे। बस कीर्तन करते गए करते गए और सब लोगों की हाजिरी में, सब लोगों के, कहते हैं ना कि वहाँ पर जो बैठे थे सब लोगों के मौजूदगी में वो शालिग्राम भगवान रैदास जी के गोद में गिर गए। तो इस प्रकार से साबित हुआ कि हकीकत में रैदास जी भगवान के शुद्ध भक्त है, उसमें नात जात भात कुछ नहीं होता है। जो भगवान का, जिसमें भगवान, जिसको भगवान में श्रद्धा है, भगवान उसके हो जाते हैं। और हकीकत भगवान ब्राह्मणों को निमित्त बनाकर संसार को ज्ञान देना चाहते हैं। ब्राह्मणों ने आगे आकर किया तब उन, उनका यश बढ़ गया ना रैदास जी का। अगर ब्राह्मणों ने विरोध नहीं किया होता तो, समझ में आई बात? अम्बरीश महाराज का यश कैसे बढ़ा? जब दुर्वासा ब्राह्मण ने कृत्या उत्पन्न की, श्राप दिया, ये किया, तब अम्बरीश महाराज का इतना नाम बढ़ा। अगर नहीं होता तो प्रभुपाद महाराज का नाम क्यों बढ़ा ऐसा? क्योंकि सब लोगों ने विरोध किया ज्यादा से ज्यादा, और जितना ज्यादा विरोध होता है उतना ही ख्याति, उतना ही बड़ा यश, और वो भक्त उतना ही बड़ा होता है।
अर्जुन को कितना कष्ट पड़ा, जितना कष्ट ज्यादा पड़ेगा उतना ही वो जीवन में आगे बढ़ेगा। नरसिंह मेहता के जीवन में आप देखिए कि 700 घर थे उनके विरोध में, वो सब कौन थे? ब्राह्मण थे ना। तो ब्राह्मणों ने विरोध करके ही क्या किया?
उनका नाम
हाँ हाँ, पण आंख, इसलिए ब्राह्मणों का विरोध, ब्राह्मणों का विरोध, ब्राह्मणों ने क्या किया?
कर रहा है। राजनीति।
सब लोगों ने विरोध किया, तो भगवान ब्राह्मणों को ही निमित्त बनाकर आगे बढ़ाते हैं अपने भक्तों को। सब जगह पर, कहीं पर भी आप देखिए, ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं, शास्त्रों में आता है। तो ब्राह्मणों के द्वारा ही रैदास जी को ऐसा बहुत तो कहते हैं ना, अनाप शनाप बोला, उनके ऊपर आरोप लगाए, लेकिन फिर भी भगवान ने कृपा कर कर रैदास जी के जीवन में भक्ति जो थी वही लेवल पे उनको रखा। और जैसे वो ब्राह्मणों को विरोध हुआ, उससे भी उनकी भक्ति और बढ़ गई। लेकिन भक्त जो होता है ना, कभी भी कोई चीज़ में कभी भी मतलब अ, कहते हैं ना, किसी से ईर्ष्या नहीं करना, क्रोध नहीं करना, वो तो अपनी भक्ति में आनंद लेता रहता है। संसार की कोई चीज़ में आनंद नहीं है, केवल प्रभु नाम स्मरण भजन में आनंद है। संसार के हाड़ मांस से बने हुए रिश्तेदार, परिवार, कुटुंब, समाज संबंधी जो भी है, वो आज वाह वाह करते हैं, लेकिन अगर हम कुछ नहीं देंगे ना तो फिर वो गाली देंगे। जितने भी लोग हैं, अब देखिए मित्र लोग हैं, परिवार, कुटुंबीजन, लेकिन भगवान कैसे कृपालु और दयालु है कि हम इतने सारे कहते हैं ना कि भगवान ने हमको सब कुछ दिया है, लेकिन हम भगवान को क्या देते हैं बताइए। भगवान ने अन्न दिया, जल दिया, हवा दिया, शरीर दिया, भारत भूमि में जन्म दिया, इस पृथ्वी में रहने को हमको सुविधा दिया, सब कुछ भगवान ने सुविधा करके दिया, लेकिन हम भगवान को क्या देते हैं? ये संसार का जीवात्मा भगवान को क्या देता है? तब कहते हैं कुछ भी नहीं देता है, कुछ भी नहीं देता है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। श्रील प्रभुपाद महाराज की जय।